प्रकरती के अंगिनत रूप आए दिन मानव जगत को अचम्भित करते आए हैं कई बार हमें ऐसे जीव देखने को मिलते हैं जिनकी हम कल्प ना भी नहीं कर सकते तो वहीं कभी-कभी एक ही जानवर के कई प्रती रूप देखने को मिलते हैं लेकिन आज हम आपको एक ऐसे जानवर से रूबरू कराने वाले हैं जो की छोटा होने के साथ साथ बेहद ही खूबसूरत है तो चलिए टाइम ना खराब करते हुए वीडियो शुरू करते हैं मेडगाउसकर में पाया जाने वाला यह इस्तंधारी लोलेंड इस्ट्रेक्ट टैनरेक के नाम से जाना जाता है हाला कि भले ही देखने में यह एक छचुंदर की तरह हो पर इसके पूँच नहीं होती जिस वजा से यह थोड़ा अटपटा लगता है वैसे इस पिरजाती के टैनरेक्स पीले भूरे और काले रंगी धारियों के साथ साही जैसे काठे दार होते हैं इनके काठे इतने मजबूत होते हैं कि शिकारी जानवर इनका आसानी से शिकार नहीं कर पाते द्रसल खुद पर अटेक होने पर यह अपने काटों को सक्त करके हाथियार की तरह इस्तिमाल करते हैं जिससे शिकारी जानवर को मजबूरन पीछे हटना पड़ता है अगर बात करें इनकी ओसतन लंबाई की तो यह 5.5 इंच तक के हो सकते हैं जबकि इनकी अधिक्तम लंबाई 6.8 इंच रिकॉर्ड की गई है इसके लवा इनका वजन 125 ग्राम से 280 ग्राम तक हो सकता है जबकि इनकी आई उ महज 2 से 3 साल तक ही होती है वैसे धारीधा टैनरेक चूहू की तरह ही लंबे उतले बिलो में रहते हैं और अपनी लंबी धूतन के जरीए दूर से ही अपने शिकार का पता लगा लेते हैं यह दिन और रात दोनों समय सक्रिये रहते हैं इनका आहार मुक्के रूप से केचुओं से बना होता है लेकिन यह कभी कभी अन्य अकेश रुकी जीवों का भी शिकार करते हैं इसके लावा कई बार इसे अपने अगर पंजों के साथ जमीन पर अपने पैरों को ठोकते हुए देखा गया है यह एक ऐसा अनुकूलन है जिसके बारे में माना जाता है कि यह आसान चारा के लिए केचुओं की गती विदी को बढ़ा देता है जिसके बाद यह उन्हें आसानी से अपना शिकार बना लेता है साथ यह फल खाने में भी सक्षम है तो दोस्तों कैसी लगी आज की वीडियो कमेंट सेक्शन में हमें जरू बताएं इसी तरह की और अमेजिंग वीडियो के लिए आप हमारे चैनल वाइल्ड वर्ल्ड को अभी सब्सक्राइब करें